सनी पाजी असली बाहुबली बनते जा रहे हैं। नौवें दिन टाइगर को पीछे छोड़ा,
बैकअप की तैयारी करना चाहता हूँ।
Bye bye, tata, good bye, गया।
दसवें दिन पीके को पीट दिया,
ਤੁਸੀਂ ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਣਦੇ ਨਹੀਂ? ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ ਕੌਣ ਹੈ।
गजब बेइज्जती है।
ग्यारहवें दिन दंगल में जीते,
बहुत तेज हो रहा है।
और अब आएगा अवतार का नंबर। तो सनी पाजी हैं कि नहीं बॉलीवुड की असली बाहुबली? और अब सवाल यह कि क्या gadar 2 को टैक्स फ्री किया जाना चाहिए कि नहीं किया जाना चाहिए, और क्या इसके लिए आप आवाज उठाने को तैयार हैं? नमस्कार, Jan Gan Man Reacts में मैं हूं मनीष शर्मा। आपका बहुत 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 धन्यवाद। कल मैंने आपसे कहा था कि मेरे 1000 सब्सक्राइबर हैं। रातों रात आपने ऐसा धमाल कर दिया कि करीब करीब 3500 पे पहुंचा दिया। कमाल है आप लोग। एक वीडियो जो मैंने डाला gadar 2 पर आपको बहुत पसंद आया, इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। कमेंट में आपने बहुत सारे लोगों ने कहा कि मैंने अच्छा वीडियो बनाया, इसके लिए भी आपका शुक्रिया। तो चलिए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आज एक और वीडियो मैं gadar 2 पर ही लेकर आया हूं और आज का हमारा मुद्दा है gadar 2 को टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। कैसे होता है टैक्स फ्री, कहां अटक गई है गाड़ी, अब तक क्यों नहीं किया गया टैक्स फ्री, क्या gadar 2 टैक्स फ्री हो पाएगी नहीं हो पाएगी, इन सारे सवालों के जवाब हम आपको देंगे आज के इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आंकड़े, वो आंकड़े जिन्होंने धमाल मचाया हुआ है, जिन्होंने बॉलीवुड में कमाल किया हुआ है। रिकॉर्ड्स का तो गदर ही मचा दिया है। वीकेंड पे सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है gadar 2, ये तो हमने आपको पहले बताया है। लेकिन अब सुनिए, gadar 2 ने दूसरे हफ्ते में 100 करोड़ कमाने का करिश्मा करके दिखाया है। 100 करोड़ समझ रहे हैं ना, बॉलीवुड में कितनी फिल्में हैं 100 करोड़ के मार्क तक पहुंच ही नहीं पाती हैं, और पहुंच जाती हैं तो ऐसे धमाका करती हैं, ऐसे शोर मचाती हैं जैसे बहुत बड़ा कारनामा कर दिया हो। लेकिन gadar 2 तो दूसरे हफ्ते में भी 100 करोड़ के पार पहुंच गई। चलिए बात करते हैं उस सबसे बड़े मुकाबले की जो बॉलीवुड में इस वक्त चल रहा है, pathaan वर्सेस gadar 2। तो आप जानते हैं 400 करोड़ का आंकड़ा gadar 2 बस छू ही लेगी 12वें दिन में, यह तय है, तय हो चुका है जो डाटा आया है उसके मुताबिक। तो 400 करोड़ पार करने में कितने दिन लगे gadar 2 को? 12 दिन। और pathaan को कितने लगे थे? सिर्फ 11 दिन, यानी एक दिन आगे है। लेकिन यह सच पूरा नहीं है, क्यों इसके आगे का हम सच आपको दिखाते हैं। अब सवाल यह है कि 500 करोड़ का आंकड़ा पार करने में कितने दिन लेगी फिल्म? अ, pathaan ने लिए थे 28 दिन, और अब सवाल है gadar 2 कितने लेगी, यह सवाल बना हुआ है। और इस सवाल के जवाब में यह आंकड़ा आपको जरूर देखना चाहिए। हमने आपको कल भी दिखाया था कि नेट कलेक्शन दूसरे हफ्ते का pathaan ने कितना किया था, आपको याद होगा 95 करोड़ रुपए।
और इस समय गदर कितना कर चुकी है, हमने बताया 100 करोड़ का आंकड़ा छू चुकी है। चार दिन में 104 करोड़ रुपए कमा चुकी है gadar 2। तीन दिन हफ्ते के बाकी हैं, pathaan को दूसरे हफ्ते में तो पहले ही पीछे छोड़ दिया है। अब सवाल ये कितना पीछे छोड़ेगी, अभी तीन दिन बाकी हैं और फिर उसके बाद आ रहा है वीकेंड, और वीकेंड में जब सबसे ज्यादा कमाई होती है तो रफ्तार gadar 2 की बनी हुई है। ये देखिए, अब हम आगे चलते हैं। हमने कल जो आपको आंकड़े दिखाए थे, कल फिल्म थी नौवें नंबर पर और आज उसने कमा लिए हैं तेरह करोड़ रुपए, तकरीबन तेरह करोड़ रुपए कमाए हैं और इसे कमा के तीन सौ अट्ठासी करोड़ के आंकड़े पर पहुंच गई है gadar 2 और नंबर हो गए हैं उसके आठ। अब आठवें नंबर पर पहुंच गई है gadar 2। है ना कमाल, खुशखबरी आप सभी के लिए। और अब आगे क्या-क्या होने वाला है वो भी समझिए। अब गदर की विजय गाथा आप देख लीजिए। ये सभी आंकड़े करोड़ के अंदर हैं। तीन सौ बीस करोड़ की जो बजरंगी भाईजान थी उसको तो पहले ही पीछे छोड़ दिया था। टाइगर जिंदा है पहले ही पीछे रह गई है। पीके तीन सौ चालीस करोड़ ये भी पीछे है। और ग्यारहवें दिन जो धमाल किया है उसके मुताबिक दंगल जिसने तीन सौ सत्तासी करोड़ कमाए थे उसको भी पीछे छोड़कर आगे निकल गई है gadar 2। यानी सलमान खान पीछे, आमिर खान पीछे, अब कौन बचे? shahrukh khan, जिनकी pathaan है और उसी से मुकाबला चल रहा है। क्योंकि pathaan की बात हम बार-बार इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ऊपर की जो तीन फिल्में हैं वो तीनों की तीनों हिंदी की फिल्में नहीं है। हिंदी की फिल्म थी pathaan और जिसके मुकाबला यहां पर चल रहा है। तो आज का आंकड़ा मिला के तीन सौ अट्ठासी करोड़ की कमाई हो चुकी है gadar 2 की और कल इसी तरह का आंकड़ा हम अनुमान कर रहे हैं कि आंकड़े इसी तरह के आएंगे, तो कुल मिलाकर कल के दिन चार सौ करोड़ के आंकड़े को पार कर लेगी। और एक और चीज होगी, कल के दिन ये अवतार फिल्म जो बॉक्स ऑफिस पर इससे ऊपर सातवें नंबर पर है उसको भी क्रॉस कर जाएगी। और जो डाटा आ रहा है उसके मुताबिक शुक्रवार तक टू पॉइंट ओ को भी क्रॉस करके ये और ऊपर चढ़ जाएगी gadar 2। अब जैसा कि हमने कहा कि यह फिल्म टैक्स फ्री होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, सवाल हमने आपसे पूछा था। हमारे हिसाब से इस फिल्म को टैक्स फ्री होना चाहिए, उसकी वजह भी आपको गिना देते हैं। नंबर एक, यह फिल्म पूरी तरह से पारिवारिक फिल्म है, आप पूरी फैमिली के साथ देखने जा सकते हैं। इससे पहले कई फिल्में आई थी जो देशभक्ति की थीम पे थी, लेकिन उनके साथ दिक्कत ये थी कि उनके अंदर बेशर्म रंग बहुत था, यानी जो परिवार, परिवार के साथ बैठने वाली फिल्म देखने वाली बहुत लोगों के लिए नहीं थी वो फिल्म, और इसीलिए उसको शायद ये सुविधा नहीं मिली टैक्स फ्री होने की। लेकिन इस फिल्म को, gadar 2 को, जो पूरी तरह से भारत पाकिस्तान के मुद्दे पर बनी है और पूरी तरह से पारिवारिक फिल्म है, इसको टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। एक तो आधार हो गया कि ये पारिवारिक फिल्म है और दूसरा ये देशभक्ति की फिल्म है, ये दूसरा आधार हो गया, इसलिए इस फिल्म को टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। और फिल्म ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जो फिल्म का मैसेज है वो पहुंच सके। और फिल्म का मैसेज एकदम साफ है कि भारत किसी के साथ पक्षपात नहीं करता, भारत सबका है, लेकिन पाकिस्तान सबका नहीं है। पाकिस्तान धर्म के आधार पर भेदभाव करता है। और ये बात, ये मैसेज ज्यादा लोगों तक पहुंचे, इसके लिए इस फिल्म को टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। और साथ ही एक चीज और है कि बॉलीवुड और टीवी इंडस्ट्री जो है ना, तकरीबन छब्बीस लाख लोगों को रोजगार देती है। और कोरोना काल का संकट हम देखें तो कुछ गिनी चुनी फिल्में ही अच्छा कारोबार कर पाई हैं। और टैक्स फ्री होने से फिल्म को ज्यादा प्रमोशन मिलता है, ज्यादा सपोर्ट मिलता है, एक बात और आपको बता दें, अगर फिल्म टैक्स फ्री होती है इससे निर्माता निर्देशक का कोई फायदा नहीं होता, उसके हिस्से से ना तो फायदा होता है ना नुकसान होता है, लेकिन सरकार अपने हिस्से से कुछ टैक्स कम कर देती है, तो वो टैक्स कम हो गई तो टिकट को सस्ती हो जाती है और लोगों का भला होता है। हमारा तो ये कहना है कि इस फिल्म को टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। इस पर आपका क्या कहना है हमें जरूर बताइए। साथ ही अब आपको दूसरी चीज बताते हैं। अब सवाल यह है इसका प्रोसेस क्या है? प्रोसेस यह है कि राज्य सरकार किसी भी फिल्म को टैक्स फ्री करती है और ये फिल्म जो लाया है वो जी स्टूडियो लाया है। जी स्टूडियो ने इसके लिए कई सरकारों के पास पहले से आवेदन किया हुआ है, लेकिन आप तो जानते हैं सरकारी प्रक्रिया थोड़ी धीमी होती है और उनको थोड़ा धक्का लगाना पड़ता है तेज काम करने के लिए, और इसीलिए कई जगह अभी आवेदन अटका हुआ है। और इसी आधार पर हम कह रहे हैं कि इस फिल्म को टैक्स फ्री करने की प्रक्रिया को थोड़ा जोर देना चाहिए, तेज रफ्तार करनी चाहिए ताकि फिल्म जल्दी टैक्स फ्री हो जाए। और फिल्म का सब्जेक्ट क्या है, कंटेंट क्या है, इस आधार पर तय होता है। एक चीज और होती है कि फिल्म की शूटिंग कहाँ हुई है। अगर फिल्म की शूटिंग किसी राज्य में हुई है तो आमतौर पर सरकारें इसको टैक्स फ्री कर सकती हैं। और अब आपको मजेदार चीज बताते हैं, इस फिल्म की शूटिंग लखनऊ में हुई है, बड़ा राज्य है और यहाँ टैक्स फ्री होनी ही चाहिए, योगी सरकार को करना ही चाहिए। महाराष्ट्र में इसकी शूटिंग हुई है तो महाराष्ट्र के अंदर एक बड़ा स्टेट है एंटरटेनमेंट के हिसाब से भी, और वहाँ इसको टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में इसकी शूटिंग हुई है तो वहाँ भी इस सवाल आता है कि वहाँ टैक्स फ्री क्यों नहीं करा जाए। इस फिल्म का कुछ हिस्सा एमपी में शूट हुआ है तो मध्य प्रदेश भी वो जगह बनती है जहां पर इस फिल्म को टैक्स फ्री किया जाना चाहिए। ये चार स्टेट हमने आपको बताया, लेकिन देशभक्ति का थीम है, पारिवारिक फिल्म है, देशभक्ति की भावना को आगे बढ़ाती है, इसलिए बाकी राज्यों को भी टैक्स फ्री इस फिल्म को करना चाहिए। लेकिन दिक्कत कहां अटकी है? दिक्कत यह है कि sunny deol जो है बीजेपी के एमपी हैं। अब सवाल ये उठता है कि कई सारी जो गैर बीजेपी सरकारें हैं, क्या वो फिल्म को टैक्स फ्री होने देंगी? अपने स्टेट में तो नहीं होने देंगी। तो यही ये सवाल उठता है कि आप लोगों को जोर लगाना चाहिए, आप लोगों को अपनी सरकारों को कहना चाहिए कि फिल्म को टैक्स फ्री किया जाए, क्योंकि फिल्म अच्छी है, देशभक्ति का कंटेंट है। तो फिल्म को टैक्स फ्री करने के लिए हम छोटी सी मुहिम चला रहे हैं, hashtag TaxfreeGadar2। ये छोटी सी मुहिम है, इसमें आप जुड़ सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है, यहाँ स्क्रीन पर भी आप देख पा रहे हैं, और ना साथ ही डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मैंने इस ट्विटर हैंडल को दिया है। आप चाहें तो मेरे जो ट्वीट है उसको रिट्वीट कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सरकारों तक पहुंचे। इसमें मैं जो बीजेपी की सरकार है उन्हें भी टैग करूंगा, जो दूसरी सरकारें हैं उनको भी टैग किया जाएगा, ताकि जो हमारी मांग है उन तक पहुंचे तो सही फैसला तो उन्हीं को करना है। तो जाहिर तौर पर हम एज ए देश के नागरिक के तौर पर हम अपनी मांग तो रख ही सकते हैं। तो आइए, आपका स्वागत है इस मुहिम के अंदर। और प्लीज एक रिक्वेस्ट छोटी सी, अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर gadar 2 के फैन है तब तो आप हल्के हाथ से सब्सक्राइब कर सकते हैं, और आप अगर आप gadar 2 के फैन नहीं है तो आपको गुस्सा भी आया होगा फिल्म देख के या हमारा वीडियो देख के, तो आप जोर से अपना हथौड़ा लेके अपने फोन पर मार सकते हैं सब्सक्राइब करने के लिए। लेकिन प्लीज प्यार से करें या गुस्से से करें, सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए ताकि यह रफ्तार ऐसे ही बनी रहे। नमस्कार।